Hello students, welcome to this lecture on interaction between student and teacher in classroom. आज हम बात करेंगे कि classroom में student और teacher के बीच में जो इंटरेक्शन या फिर जिसे हम कम्युनिकेशन कहते हैं वो कैसे होता है और किस तरह से हम teacher और स्टूडेंट्स के बीच में इंटरेक्शन को बेहतर बना सकते हैं। और साथ ही हम डिस्कस करेंगे कि ऐसे कौन से वो कारक हैं, कौन से फैक्टर्स हैं जो student और teacher के बीच में कम्युनिकेशन को प्रभावित करते हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं कि कम्युनिकेशन या इंटरेक्शन का मीनिंग क्या होता है। Communication is about sending and receiving information और the transmission of information and meaning from one person to another. Communication अगर साधारण शब्दों में कहें तो संदेश को भेजना या सूचना को दूसरे के सामने प्रकट करना और दूसरा जब उसे रिसीव करता है, उसे समझता है, तो उस प्रोसेस के नाम को हम कम्युनिकेशन या इंटरेक्शन कहते हैं। The exchanging of information by speaking, writing और using some other medium. The exchanging of information, एक दूसरे के साथ सूचना को एक्सचेंज करना, आदान प्रदान करना उसका, बाय स्पीकिंग, बोलकर या लिखकर या फिर किसी अन्य माध्यम से, उसे भी हम कम्युनिकेशन कहते हैं। Communication means of sending और receiving information such as telephone lines. Communication का अर्थ हम किसी सूचना को भेजना और उसे ग्रहण करना, करने से भी लेते हैं। अब ये कई माध्यमों से सूचना का आदान प्रदान हम कर सकते हैं, जैसे हमारे पास टेलीफोन है, ओरल मीडियम हमारे पास है, ओरल में हमारे पास वर्बल आता है, नॉन वर्बल मीनिंग मीडियम हमारे पास आता है। तो कई तरह के माध्यम हैं जिनके द्वारा हम सूचना का आदान प्रदान कर सकते हैं, जिनके बारे में आगे हम डिटेल में बात करेंगे। अब बात करते हैं कि classroom में इंटरेक्शन या classroom में जो कम्युनिकेशन होता है उसका मेनली क्या अर्थ होता है। तो शिक्षा के उद्देश्यों और लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए विद्यालय में अध्यापक और छात्रों के बीच में जो अंतःक्रिया होती है, अंतःक्रिया का आधार पाठ्यक्रम होता है। अध्यापक तथा छात्रों के बीच अंतःक्रिया या इंटरेक्शन जितनी बेहतर होगी उतने ही अच्छे तरह से उनके उद्देश्यों की प्राप्ति होती है। यहाँ यह जान लेना भी अति आवश्यक है कि अध्यापक तथा छात्र के बीच की क्रिया को कम्युनिकेशन या इंटरेक्शन भी कहते हैं। यह संप्रेषण या कम्युनिकेशन शब्द भी अध्यापक तथा छात्र के मध्य होने वाली परस्पर उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया को दर्शाता है। जब दो या दो से अधिक लोग या चीज़ें एक दूसरे से संवाद या प्रतिक्रिया करते हैं तो उसे अंतःक्रिया कहा जाता है। अंतःक्रिया या इंटरेक्शन में विचारों तथा भावों को की अभिव्यक्ति का आदान प्रदान किया जाता है। विद्यालय में अध्यापक और छात्र एक दूसरे के संपर्क में आते हैं। वे कई तरीकों से अपने विचारों की अभिव्यक्ति करते हैं या कक्षा कक्ष की अंतःक्रिया कहलाती है। कक्षा कक्ष की अंतःक्रिया को बेहतर बनाने के लिए हमें कई तरह से प्रयास करने पड़ते हैं, क्योंकि classroom की इंटरेक्शन जो student teacher के बीच में होती है, उसी इंटरेक्शन की वजह से ही टीचिंग और लर्निंग के रिजल्ट्स अच्छे आ सकते हैं या अच्छे आते हैं। डिफरेंट वेज ऑफ कम्युनिकेशन अब कई तरीक़ों से हम कम्युनिकेट कर सकते हैं, इंटरेक्शन कर सकते हैं, स्पीकिंग बोल कर कर सकते हैं, हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति बोल कर करते हैं, writing by writing by the medium of writing हम लिख कर अपने विचारों को दूसरों के सामने शेयर कर सकते हैं। विजुअल इमेज, हम किसी चीज़ को दिखाकर, इमेजेस, चार्ट्स, मैप, कई चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें दिखाकर हम मैसेज कन्वे कर सकते हैं, जो भी हम दिखाना चाहते हैं, कहना चाहते हैं। बॉडी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज आप सभी जानते हैं कि बॉडी लैंग्वेज भी कम्युनिकेशन और इंटरेक्शन का एक बहुत ही अच्छा माध्यम है। बॉडी लैंग्वेज के द्वारा हम या फिर व्यक्ति अपने अंदर, उसके अंदर जो भाव है उनको प्रकट कर सकता है। जैसे अगर कोई रो रहा है, स्माइल कर रहा है, कोई चल रहा है, कोई हाव भाव अपने दिखा रहा है, मूवमेंट कर रहा है, तो बॉडी लैंग्वेज भी एक माध्यम हमारे पास कम्युनिकेशन का होता है। फंक्शन ऑफ कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के मेनली चार तरह के फंक्शन हैं, जैसे information, emotional expression, motivation and control. Information में मेनली इंफॉर्मेशन देना ये काम रहता है कि दूसरों को हम इंफॉर्मेशन देते हैं। Individuals and work groups need information to make decisions और टू do their work. जैसे classroom में teacher भी बच्चों को इन्फॉर्मेशन देता है, ज्ञान देता है, ताकि बच्चे अपना जो अगला उनकी एक्टिविटी है उसको सुनिश्चित कर सकें। Emotional expression, social interaction in the form of work group communications provide a Way for employees to express themselves. तो इमोशनल एक्सप्रेशन में आ, सभी को मौका दिया जाता है कि वो अपने अंदर जो उनके भाव है उसको प्रकट कर सके, चाहे वो एम्प्लॉयज़ की बात करें सोशल ग्रुप्स में, या फिर अगर हम classroom में बात करें तो teacher बच्चों को भी एक्सप्रेशन का मौका देता है कि वो क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, क्या वो महसूस कर रहे हैं, उस बात को वो एक्सप्रेस करें। ये भी कम्युनिकेशन का एक कार्य होता है। Motivation, communication clarify for employees what is to done, how well they have done it and what can be done to improve performance in behaviours in organizations. तो मोटिवेशन में एक तो एम्प्लॉयज़ की बात करें या फिर classroom की बात करें तो teacher का काम या फिर कम्युनिकेशन में मोटिवेशन का बहुत बड़ा रोल रहता है। मोटिवेशन से किसी भी व्यक्ति को अपने विचारों की अभिव्यक्ति को सुनिश्चित करने का मौका मिलता है। अगर हम किसी को अभिप्रेरित करते हैं तो वह जो भी महसूस कर रहा है, जो भी फील कर रहा है, वह खुशी खुशी ज़ाहिर कर देता है। इसलिए मोटिवेशन भी कम्युनिकेशन का एक अहम फ़ंक्शन होता है। Control, formal and informal communication act to control individuals. तो कंट्रोलिंग भी कम्युनिकेशन का एक कार्य होता है। जैसे teacher यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस बच्चों को दे रहा है, तो ये एक कंट्रोलिंग का एग्जाम्पल है कि जब भी हमें कोई मैसेज देना होता है किसी को, तो जो मैसेज लेने वाला है, जैसे classroom में बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो वहाँ पर सबसे पहले कंट्रोलिंग का रोल रहता है। तो कंट्रोलिंग भी कम्युनिकेशन के द्वारा ही हो सकती है। तो ये मेन इसके फ़ंक्शंस थे। अब बात करते हैं कि कम्युनिकेशन प्रोसेस कैसे चलता है, इसका क्या मॉडल होता है। तो आपके सामने यहाँ पर एक मॉडल जो कि यूनिवर्सल कम्युनिकेशन का मॉडल है। इसमें सबसे पहले हमारे पास किसी भी कम्युनिकेशन में हमारे पास एक सेंडर होता है। सेंडर क्या करता है कि वो मैसेज उसके पास होता है, मैसेज को फॉर्मुलेट करता है, उसने किस इंफॉर्मेशन को दूसरों के सामने शेयर करना है वो ये सुनिश्चित करता है। तो सेंडर मैसेज को भेजने वाला होता है। सेंडर के पास एक मैसेज होता है जिसे वो एनकोड करता है। एनकोड मीन्स कि किसी भाषा में उससे वो एनकोड करता है, या लिखता है या फिर वो बोलता है। तो किसी उसके बाद हमारे पास मीडियम आता है, किसी माध्यम के द्वारा वो बोलता है। माध्यम हमारे पास कोई भी हो सकता है, जैसे ओरल मीडियम है हमारे पास classroom में, उसके बाद टेलीफोन है, मोबाइल फ़ोन है, रेडियो है, न्यूज़पेपर है, टीवी है, कई तरह से हमारे पास मीडियम हो सकते हैं। डिकोडिंग बाय रिसीवर, रिसीवर हमारे पास वो होता है जो सेंडर के द्वारा भेजे गए मैसेज को डिकोड करता है। अब रिसीवर तभी डिकोड कर पाएगा जब वो सेंडर के द्वारा भेजी गई इंफॉर्मेशन जिस कोड में है उससे डिकोड करना जानता है या उसकी भाषा को समझता है। तो अगर रिसीवर सेंडर के मैसेज को रिसीव करके डिकोड करता है तो उसके बाद हमारे पास फीडबैक फेज़ आता, आता है कि जो भी सेंडर ने इंफॉर्मेशन भेजी है वो किस पर्पज़ से भेजी है, उसके लिए जो रिसीवर है वो फिर मैसेज या फिर फीडबैक के तौर पर मैसेज बैक करता है, रिप्लाई करता है। उस फिर जब रिसीवर मैसेज का रिप्लाई करता है तो वो उल्टा यहाँ पर इसमें प्रोसेस हो जाता है। फिर जो रिसीवर है वो सेंडर बन जाता है, वो मैसेज सेंड करता है, एनकोडिंग करता है। उसके बाद किसी मीडियम से वो सेंडर को इन्फॉर्मेशन भेजता है और सेंडर रिसीवर बन जाता है और वो मैसेज को डिकोड करता है। तो ये कम्युनिकेशन का प्रोसेस चलता है, ये टू वे प्रोसेस होता है, इसलिए हम इसे टू वे प्रोसेस बोलते हैं कि दोनों का एनकोडिंग और डिकोडिंग करना ज़रूरी होता है। दोनों सेंडर ने मैसेज को एनकोड किया, रिसीवर ने अगर डिकोड किया और ये फीडबैक भी सेंडर को मिल गया, तो it means कि कम्युनिकेशन मॉडल जो है, कम्युनिकेशन हमारा सक्सेस हो गया। जैसे इसमें अगर हम बात करें communicator, a person with ideas, intentions, information and purpose for communicating. तो कम्युनिकेटर के पास कोई वो पर्सन वो होता है जिसके पास कोई आइडिया होता है, कोई इंटेंशन, इंफॉर्मेशन, पर्पस होता है कम्युनिकेट करने के लिए, जिसे हम मैसेज सेंडर भी बोलते हैं। तो उसके पास कुछ होना चाहिए भेजने के लिए। तो मैसेज एन आइडिया और experience that a sender wants to communicate. Encoding, encoding means converting a message into groups of symbols that represent ideas और कंसेप्ट्स। कि जिस भाषा में भी हम अपने विचारों को लिखते हैं वो एनकोडिंग हो गई उस भाषा के शब्दों के द्वारा। Medium of transmission, the carrier of the message. तो मीडियम हमारे पास उस मैसेज को जो हम दूसरों को भेज रहे हैं उसको भेजने के लिए जो हम मीडियम का इस्तेमाल करते हैं उसे मीडियम बोलते हैं। Decoding receiver, technical term for the receiver, receiver's thought process. तो जो एनकोडिंग की होती है मैसेज सेंडर ने, उसे डिकोड जब रिसीवर करता है तो वो अपने आप फीडबैक फिर देता है। तो फीडबैक हमारे पास यहाँ पर है जो हमने पीछे देखा। तो यहाँ पर एक नॉइज़ हमने एक फैक्टर लिखा है। तो नॉइज़ में क्या होता है कि जो मैसेज हम भेजते हैं दूसरे को, अगर उस समय कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, कोई शोर होता है, कई तरह की बाधा उत्पन्न होती है, जैसे आपने किसी को मैसेज किया, अगर सिग्नल वीक है तो उसे मैसेज प्रॉपरली नहीं पहुंचेगा। आप टेलीफोन में किसी से बातचीत कर रहे हैं तो टेलीफोन एक माध्यम है, अगर सिग्नल वीक है तो दूसरे के सामने वॉइस क्लियरली नहीं पहुँच सकती है। तो वो नॉइज़ का एक बहुत बड़ा इसमें रोल नेगेटिव रहता है। अब हमारे पास टाइप्स की बात और मेथड्स की बात करेंगे कि कितने तरह से हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं। Verbal communication, it means communicating with words, शब्दों के द्वारा, रिटन और स्पोकन, इसमें लिखित और बोलकर हम मैसेज को कन्वे कर सकते हैं। Verbal communication consist of speaking, listening, writing and reading. तो वर्बल में मेनली हम कुछ बोलते हैं और सामने वाला सुनता है। तो ये बोलकर हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति करते हैं। और वर्बल के बाद अगर हम बात करें तो एक तो वर्बल में हमने देखा कि इसमें कई तरह के माध्यमों को भी हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे लेक्चर दे सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं, स्टोरी टेलिंग आती है। उसके बाद अगर हम इसके मीडियम की बात करें तो टेलीफोन हमारे पास मीडियम होता है, रेडियो में प्रसारण किए जाते हैं, कई तरह की रिकॉर्डिंग होती है। तो उसके द्वारा जो हम मैसेज कन्वे करते हैं वो वर्बल कम्युनिकेशन आती है, बोल कर आती है। Non verbal communication, non verbal communication अपने आप में एक बहुत अच्छा माध्यम है। इसमें क्या होता है कि इसमें अशाब्दिक संप्रेषण इसको हम बोलते हैं। ऐसा व्यवहार होता है जो शब्दों के बिना अर्थों को संप्रेषित करता है। इसमें प्रतीकात्मक और गैर प्रतीकात्मक, स्वाभाविक या संचालित अभिव्यक्ति संवेगों को संप्रेषित करने वाला सूचनात्मक संप्रेषित करने वाले तथ्यों के रूप में हो सकता है। अर्थात इसमें जो मैसेज कन्वे किया जाता है उसमें अशाब्दिक संप्रेषण में फेशियल एक्सप्रेशंस आते हैं, उसके बाद उसमें आई कांटेक्ट आता है, फिजिकल जो एक्सप्रेशंस हमारे हैं, फिजिकल जो मूवमेंट्स हैं वो इसमें आती है। हम किसी चीज़ को टच करते हैं, बातचीत के दौरान खामोशी जैसे साइलेंस एकदम से, मानव का जो श्रृंगार होता है जैसे वस्त्र पहनना, इसके माध्यमों से ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होता है। अध्यापक का अशाब्दिक व्यवहार उसका क्लास में विभिन्न अवसरों पर हाव भावों का प्रयोग करना, कुछ देर के लिए या कुछ पल के लिए रुकना, ब्लैक बोर्ड या मानचित्र, ब्लैक बोर्ड का प्रयोग करना, मानचित्र का प्रयोग करना या चार्ट आदि के द्वारा संकेतकों से किसी चीज़ को सूचित करना होता है। तो एक अच्छा जो teacher है वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के द्वारा भी अपने मैसेज को अच्छे से कन्वे कर सकता है। अब हमारे पास आता है ओरल विजुअल कम्युनिकेशन। तो ओरल विजुअल कम्युनिकेशन में क्या होता है कि इसमें हम बोलकर और कुछ दिखाकर मैसेज को कन्वे करते हैं। बोलकर और कुछ दिखाकर हम सभी जानते हैं कि इसमें हम अपना कुछ बोलते भी हैं, कुछ एक्सप्रेशंस भी देते हैं। तो इसके लिए हमारे पास कई तरीके हो सकते हैं, जैसे classroom में teacher lecture discussion method use करता है, उसमें वो अपने फेशियल एक्सप्रेशंस भी यूज़ करता है, अपने जेस्चर्स को भी यूज़ करता है। या फिर अगर हम अदर की बात करें इंटरेक्शन की, उसमें हम टीवी है, टीवी में आवाज़ भी सुनाई देती है, एक्सप्रेशंस भी, पिक्चर्स भी दिखाई देती है। अगर हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बात करें तो उसमें भी ये चीज़ पॉसिबल होती है। तो oral visual communication, non verbal communication और वर्बल कम्युनिकेशन, ये तीन तरह के मुख्यतः कम्युनिकेशन के माध्यम होते हैं जिनके द्वारा हम अपने विचारों को दूसरों के सामने प्रकट कर सकते हैं। Communication is a series of experience. देखिए, कम्युनिकेशन हम तभी कर सकते हैं जब हम कोई हमारे पास अनुभव होता है। जैसे मान लीजिए कुछ हमने सुना, अगर कुछ हम सुनते हैं तो हमारा एक एक्सपीरियंस हो जाता है, हम कुछ महसूस करते हैं, कुछ हमारे अंदर प्रोसेसिंग होती है, उसके बाद कुछ रिएक्शन आता है हमारा, हम कुछ रिएक्ट करते हैं। अगर कोई हमें ऑर्डर देता है तो पहले हम उसे सुनते हैं, उसके बाद हम समझ कर फिर रिएक्ट करते हैं। टेस्ट करना किसी चीज़ को, किसी चीज़ को जब हम टेस्ट करते हैं तो हम उसके बाद प्रतिक्रिया दे सकते हैं। स्मेल करना, स्मेल में भी वही चीज़ है, हम स्मेल के बाद रिएक्शंस अपने देते हैं, रिएक्ट करते हैं। सीइंग, किसी चीज़ को देखकर भी हमारे अंदर थॉट प्रोसेस चालू हो जाता है, हम कुछ हमारे रिएक्शंस आ जाते हैं, हम कुछ रिएक्ट करते हैं। टच करना, टच करके भी हमें किसी चीज़ का आभास होता है, किसी चीज़ का आ, के होने का एहसास होता है या प्रमाण मिलता है, तो उसके द्वारा भी हमारे अंदर थॉट्स क्रिएट होते हैं। अब हम बात करेंगे कि कम्युनिकेशन के मार्ग में कौन-कौन तरह की बाधाएँ होती हैं। Barriers to effective effective communication.
तो बैरियर्स देखिए, सबसे अहम यहाँ पर हमें ये डिस्कस करना है कि कम्युनिकेशन के मार्ग में कौन-कौन तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। Language, speaking in different languages और where a language is not your first language. तो भाषा अपने आप में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, निभाती है। भाषा का कम्युनिकेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है। अगर मान लीजिए कोई मैसेज सेंड करने वाले की भाषा आ, कोई भी हो सकती है, उसकी जो भाषा है जिसको वो मैसेज भेज रहा है, अगर वो जिसे वो भेज रहा है उसे उसकी भाषा ही समझ नहीं आती है, तो ऐसी परिस्थिति में हम उसे एक बहुत बड़ा बैरियर मानेंगे कि उसे भाषा का ज्ञान नहीं है। तो भाषा का ज्ञान सेंडर और रिसीवर दोनों को होना एक अच्छे कम्युनिकेशन का संकेत होता है। इसलिए भाषा का दोनों में अगर एक को भी ज्ञान नहीं है तो कम्युनिकेशन बाधित होता है। Physical location, when teams are spread across the world and diverse teams are created. ये तो चलिए एक दूसरे तरह का कम्युनिकेशन का इसमें हमने एक बैरियर इसमें ऐड किया है, लेकिन फिज़िकल कंफर्ट अगर classroom में बच्चों को हम नहीं देते हैं, फिज़िकली बच्चों को classroom में लोकेट अच्छे से नहीं किया है, जैसे प्रॉपर डिस्टेंसिंग नहीं है, बच्चे और teacher में बहुत ही ज़्यादा दूरी है, बड़े बड़े कमरे हैं, तो उस परिस्थिति में भी इक्विपमेंट्स हमारे पास वहाँ पर फिर वैसे होने चाहिए, या बच्चों को डिस्कम्फर्ट हो रहा है वहाँ पर बैठने के लिए हो रहा है, उन्हें सर्दी और गर्मी के मौसम में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो उस तरह से भी जो कम्युनिकेशन है वो प्रभावित होता है। Poor equipment, not having the right IT infrastructure, slow computers, poor quality audio teleconference system, making it difficult to hear what is being said. तो पुअर इक्विपमेंट में हमारे पास अगर इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास नहीं है, अगर IT के रिसोर्सेज हमारे पास अच्छे नहीं हैं, जैसे कंप्यूटर अच्छा ना होना, पुअर क्वालिटी ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग, अगर कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर क्वालिटी अगर अच्छी नहीं है तो मैसेज प्रॉपरली कन्वे नहीं होता है। अगर सिग्नल प्रॉब्लम है, अगर हमारे पास मान लीजिए डाटा ही नहीं है तो इंटरनेट कनेक्शन ही नहीं है, तो कम्युनिकेशन बाधित उस तरह से हो जाता है। नॉइज़, जब कोई दो आदमी आपस में बातचीत कर रहे हैं, अगर बीच में फिर नॉइज़ आ जाता है, जैसे classroom में teacher और student के बीच में इंटरेक्शन हो रही है, ऐसी परिस्थिति में कोई नॉइज़ क्रिएट करता है तो वो जो कम्युनिकेशन हो रहा था दोनों के बीच में वो बाधित हो जाता है। तो इसलिए शोर बिल्कुल भी आ, सही नहीं है अच्छे कम्युनिकेशन के लिए। तो क्लास में प्रॉपर साइलेंस जब होगा तभी डायलॉग शुरू करना चाहिए, तभी इंटरेक्शन शुरू करनी चाहिए, ताकि दोनों सेंडर और रिसीवर मैसेज को अच्छे से कन्वे कर सके, अंडरस्टैंड कर सके, तभी हमारा जो इंटरेक्शन है वो पर्पसफुल हो सकता है। नेक्स्ट हमारे पास है culture. Spelling the same language but words having different meaning in different countries like UK English and USA English have different words for rubber और इरेजर। तो भाषा, अगर हम कल्चर की बात करें तो कल्चर डिफरेंट डिफरेंट कल्चर में डिफरेंट सेम चीज़ों को अलग अलग शब्दों से आ, उनको आ, पुकारा जाता है या उन्हें अलग अलग नाम दिए होते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में भी प्रॉब्लम हो सकती है। परसेप्शन, जो भी हमारी धारणाएँ होती हैं, one message has two more different meanings when spoken और पुट इनटू एन ईमेल। तो परसेप्शन अपनी अपनी होती है, सेम मैसेज को व्यक्ति अपने हिसाब से अंडरस्टैंड करता है, वो अपने हिसाब से उनका मीनिंग लेता है। तो ये भी अपने आप में एक बाधा कई बार हो जाती है कि अगर मान लीजिए दस लोगों को आपने अलग अलग समय में अलग अलग जगह एक ही मैसेज दिया हो तो उनका उसको ग्रहण करने का सबका अपना अपना एक तरीका हो, होगा। तो वो भी एक कई बार बैरियर बन जाता है। Out of school interference in the form of commercial and entertainment media. तो स्कूल के साथ अगर किसी तरह से कोई, अगर हम मान लीजिए स्कूल के साथ साथ अगर हम कोई किसी भी तरह से व्यावसायिक या मनोरंजन के साधनों को ऐड करेंगे स्कूल के बाहर, अगर हम सिनेमा घर खोलेंगे, रेडियो स्टेशन खोलेंगे, टेलीविज़न पर दिखाए गए कार्यक्रम कक्षा संप्रेषण के मुकाबले कई बार ऐसा होता है कि एक तो वो नॉइज़ क्रिएट करते हैं, ठीक है, तो दूसरा कई बार उसमें आ, क्या होता है कि एंटरटेनमेंट मीडिया में एंटरटेनिंग कंटेंट ज़्यादा दिखाया जाता है। तो बच्चों को क्या लगता है कि स्कूल के साथ अगर इस तरह के आ, हम साधनों को क्रिएट करेंगे तो वहाँ इंटरेस्ट की चीज़ें उन बच्चों को ज़्यादा दिखेगी एज़ कंपेयर टू स्कूल। तो वो क्या करेंगे कि स्कूल में कम रुचि दिखाएंगे क्योंकि वहाँ रुचिकर उन्हें कुछ लगेगा नहीं। तो ऐसी परिस्थिति में वो वहाँ जाएंगे जहाँ पर उन्हें इंटरेस्ट वाली चीज़ें दिखेंगी। तो इसलिए स्कूल के साथ इस तरह के जो चीज़ें हैं वो नहीं होनी चाहिए, ताकि बच्चे classroom में रुचि दिखाएँ, classroom में वो आ, बैठना पसंद करें। इससे इंटरेक्शन दोनों के बीच में, teacher और student के बीच में अच्छी हो सकती है। एक्सेसिव वर्बलिज्म, अधिकतर कक्षा कक्ष में अध्यापक द्वारा शिक्षा के नाम पर अत्यधिक बात की जाती है। वह मौखिक रूप से बहुत व्याख्या करता है। ऐसे में जब अध्यापक बहुत अधिक व्याख्या करने लगता है तो उसका शिक्षण विद्यार्थी केंद्रित ना होकर अध्यापक केंद्रित हो जाता है, जिसमें बच्चे अपनी रुचि नहीं लेते हैं। अतः इससे प्रभावी संप्रेषण में या फिर इंटरेक्शन में बाधा पहुँचती है। अत्यधिक शाब्दिक अभिव्यक्ति से बचने के लिए teacher को classroom में chart, model, tape recorder, power point presentation, DVD आदि का प्रयोग करना चाहिए ताकि हाँ, बच्चों का इंटरेस्ट बना रहे। डे ड्रीमिंग, डे ड्रीमिंग एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कम्युनिकेशन के मार्ग में। teacher student के बीच में जब इंटरेक्शन हो रही होती है तो कई बार उस समय बच्चा डे ड्रीमिंग करने लगता है। यदि कक्षा में इंटरेक्शन इंटरेस्टिंग नहीं होगी या सुखद बच्चे के लिए नहीं होगी तो विद्यार्थी रोचक विचारों अथवा अनुभवों में खो जाते हैं, जिनको वे या तो भोग चुके होते हैं या फिर भोगने की इच्छा रखते हैं। इस प्रकार जब अध्यापक अपराध के कारणों की व्याख्या कर रहा होता है तो संभव है विद्यार्थी उस फिल्म के बारे में जो उसने पहले दिन देखी थी या उस भोजन के संबंध में दो जो दोपहर को उन्होंने खाना है सोच रहे हों। यदि अध्यापक कक्षा की अंतःक्रिया को रोचक व प्रभावशाली बनाता है तो बच्चे डे ड्रीमिंग नहीं करते हैं। तो ये भी खास तौर पर ध्यान रखना चाहिए कि डे ड्रीमिंग एक बहुत बड़ा बैरियर है। फिजिकल डिस्कम्फर्ट, यदि कक्षा में बच्चों को स्वच्छ तथा आरामदायक वातावरण के रूप में पर्याप्त मात्रा में कुर्सी, डेस्क, स्वच्छ हवा के लिए पर्याप्त रोशनदान, पर्याप्त रोशनी, पंखे तथा अन्य ज़रूरी वस्तुएँ उपलब्ध नहीं होती है तो वह कक्षा में अंतःक्रिया में सक्रिय रूप तथा रुचिपूर्वक अनुक्रिया नहीं कर पाते हैं। इसलिए इस बाधा से बचने के लिए कक्षा के कक्षा में ये सारी सुविधाएँ प्रदान करनी चाहिए। Ridiculing behaviour of the teacher, अध्यापक का उपहासक व्यवहार। यदि कक्षा में बच्चों का उपहास अध्यापक करता है तथा उनको अन्यों के सामने जलील करता है तो उन बच्चों के मन में हीन भावना का विकास हो जाता है। अतः अध्यापक को विद्यार्थियों का उपहास या व्यंग्यात्मक टिप्पणियाँ नहीं करनी चाहिए, उससे उसे बचना चाहिए। अध्यापक अगर बच्चों को अभिप्रेरित तथा उनकी तारीफ करेगा तो वह कक्षा में अंतःक्रिया पर उसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। अतः कक्षा कक्ष की जो इंटरेक्शन या संप्रेषण कम्युनिकेशन को प्रभावशाली तथा सफल बनाने के लिए ये जो हमने अभी डिस्कशन किए कुछ पॉइंट्स, कुछ बैरियर्स, इन्हें दूर करना पड़ेगा। संप्रेषण के मार्ग में जब तक ये बाधाएँ पाई जाएँगी तब तक संप्रेषण प्रक्रिया या इंटरेक्शन classroom की अच्छी नहीं हो पाएगी। इसलिए अध्यापक और स्टूडेंट्स के मध्य एक सफल इंटरेक्शन के लिए हमें इन सभी बाधाओं को दूर करना पड़ेगा। Thank you.